Hello friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 9 नवंबर, तो स्टार्ट करते हैं आज के करेन्ट अफेयर्स। दोस्तों आज कुछ कारणों वीडियो काफ़ी लेट हो गया है, इसलिए माफ़ी चाहता हूँ। कल से आपको राइट टाइम पे लेक्चर मिलने लगेगा, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूँ, तो आप Unacademy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड करके उसमें Online Study Point सर्च करके फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल के लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया, तो उस लिंक पर भी डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पे करेन्ट अफेयर्स वीडियोज़ आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, भारत का उनचासवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव कहाँ आयोजित किया जाएगा? दोस्तों भारत का उनचासवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव आयोजित किया जाएगा गोवा में। ऑप्शन सी करेक्ट है। देखिए आपको बता दें कि भारत का उनचासवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव यानी आई एफ एफ आई यानी international film festival of India, ठीक है, international film festival of India कहाँ आयोजित किया जाएगा? गोवा में। 20 से 28 नवंबर तक आयोजित किया जाएगा, ठीक है। इसमें 212 फिल्मों का प्रदर्शन करेगा जो विविधता को दर्शाता है, ठीक है। इसके अलावा आपको बता दें कि इसमें जो उद्घाटन फिल्म होगी फिल्म महोत्सव में मलयालम फिल्म ओलू उद्घाटन फिल्म होगी, ठीक है, ओलू, ओलू ये होगी उद्घाटन फिल्म। और आपको बता दें कि बाकी मराठी फिल्म खारसाव ये फीचर फिल्म की श्रेणी में उद्घाटन फिल्म होगी, ठीक है। देखिए दोस्तों जो अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव है भारत का, international film festival of India, ये फाउंडेड हुआ था 1952 में, स्थापना हुई थी 1952 में, ठीक है। इसके अलावा ये फर्स्ट अवार्ड हुआ था इसका 1965 में, लास्ट हुआ था 2017 में, अब जो होगा 2018 में 20 से 28 नवंबर को गोवा में होगा। यहाँ पे आपको एक क्वेश्चन जरूर याद रखना है लास्ट ईयर का। हर साल जो Indian film personality of the year थे लास्ट ईयर, वो महानायक अमिताभ बच्चन थे, ठीक है। जो forty eighth international film festival हुआ था उसमें अमिताभ बच्चन को मिला था Indian film personality of the year, ठीक है। तो ये आपको फैक्ट याद रखना है। तो भारत का उनचासवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव कहाँ आयोजित किया जाएगा? गोवा में आयोजित किया जाएगा। और दोस्तों अगर बात करें गोवा की, तो गोवा जो है जनसंख्या की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा, सबसे छोटा राज्य है, ठीक है। और ये दोस्तों इसमें जो पुर्तगालियों ने गोवा पर लगभग 450 सालों तक शासन किया था। गोवा पहले पुर्तगाल के एक उपनिवेश था, ठीक है। और दिसंबर 1961 में भारतीय प्रशासन को सौंपा गया था। तो ये फैक्ट आप ज़रूर याद रखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन बनता है। दिसंबर 1961 में भारतीय प्रशासन को सौंपा गया था, पुर्तगाल का एक उपनिवेश था ये। और बात करें गोवा की तो सीएम कौन है? गोवा के सीएम है वर्तमान में मनोहर पर्रिकर। गवर्नर याद रखिएगा मृदुला सिन्हा। कौन है? मृदुला सिन्हा गवर्नर है, ठीक है। तो जनसंख्या की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा राज्य है गोवा, और क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य है सिक्किम, और जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य है यूपी, ठीक है। और क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य है राजस्थान। कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होगा, ठीक है। पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर रखिएगा, इसीलिए मैं आपको सारे फैक्ट बता रहा हूँ।
उनचासवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव कहाँ आयोजित किया जाएगा? गोवा में 20 से 28 नवंबर को। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। लखनऊ के नवनिर्मित एकाना इंटरनेशनल स्टेडियम का नाम बदलकर क्या रख दिया गया है? दोस्तों लखनऊ के नवनिर्मित एकाना इंटरनेशनल स्टेडियम का नाम बदलकर Bharat Ratna Atal Bihari Vajpayee international cricket stadium कर दिया गया है। ठीक है, देखिए दोस्तों स्टेडियम में Bharat Ratna Atal Bihari Vajpayee international cricket stadium के रूप में जाना जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे आपको ये चीज़ें याद रखनी है। और भारत का सबसे बड़ा स्टेडियम कौन सा है? साल्ट लेक स्टेडियम कोलकाता में। ठीक है, भारत का सबसे बड़ा स्टेडियम है Salt Lake stadium Kolkata. Next question है, विश्व बैंक ने, वर्ल्ड बैंक ने किस राज्य के साथ 172 मिलियन डॉलर परियोजना का समझौता किया है? ये किया है आंध्र प्रदेश के साथ। ठीक है, आंध्र प्रदेश। दोस्तों यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक है, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश ऑप्शन नहीं है तो आपको याद रखना है आंध्र प्रदेश इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, देखिए आंध्र प्रदेश में गरीब और हाशिए वाले किसानों को कृषि उत्पादकता, लाभप्रदता और जलवायु लचीलापन बढ़ाने के लिए केंद्रीय आंध्र और आंध्र प्रदेश सरकारों और विश्व बैंक ने 172 मिलियन डॉलर परियोजना के लिए ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। ठीक है, और आंध्र प्रदेश एकीकृत सिंचाई और कृषि परिवर्तन परियोजना ग्रामीण क्षेत्रों में लागू किया जाएगा जो बड़े पैमाने पर बारिश वाली कृषि पर निर्भर है। ठीक है, आंध्र प्रदेश के वर्तमान सीएम कौन है? एन चंद्रबाबू नायडू। ठीक है, आंध्र प्रदेश के वर्तमान सीएम है एन चंद्रबाबू नायडू। गवर्नर है, राज्यपाल है ई एस एल नरसिम्हन। ठीक है, और कैपिटल है आंध्र प्रदेश की हैदराबाद। दस साल के लिए जो है अमरावती का नया रूप जब तक नहीं मिलता है अमरावती, इसके बाद अमरावती कैपिटल होगी। दस साल तक के लिए जो है कैपिटल है हैदराबाद। ठीक है, तो ये आपको फैक्ट याद रखना। आंध्र प्रदेश की जो राज्य नृत्य है वो है ओडिश कच्चीपुड़ी। ठीक है, कच्चीपुड़ी। तो विश्व बैंक ने किस राज्य के साथ 172 मिलियन डॉलर परियोजना का समझौता किया है? आंध्र प्रदेश के साथ। और दोस्तों यहाँ पे बात करें अगर विश्व बैंक की, वर्ल्ड बैंक की, विश्व बैंक की स्थापना कब हुई थी? जुलाई 1945 में। ठीक है, जुलाई 1945 में इसकी स्थापना हुई थी। और इसके वर्तमान में सदस्य राष्ट्र कितने हैं? 189। ठीक है, 189 कंट्रीज़ हैं विश्व बैंक में सदस्य हैं। इसका कार्य क्या है? सदस्य राष्ट्रों को पुनर्निर्माण और विकास कार्यों के लिए ऋण देकर पूंजी की व्यवस्था करना। विश्व बैंक के वर्तमान चेयरमैन कौन है? अध्यक्ष कौन है? Jim Yong Kim. हेडक्वार्टर है वाशिंगटन डीसी, संयुक्त राज्य अमेरिका में, यूएसए में। तो ये फैक्ट याद रखना है, विश्व बैंक का अध्यक्ष जरूर याद रखिएगा, अक्सर पूछ लेता है, जिम योंग किम। ठीक है, तो करेक्ट आंसर है आंध्र प्रदेश के साथ। विश्व बैंक ने आंध्र प्रदेश के साथ 172 मिलियन डॉलर परियोजना परियोजना का समझौता किया है।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस अभिनेता को प्रतिष्ठित फिल्म पुरस्कार प्राप्त हुआ है? प्रतिष्ठित फेलो पुरस्कार प्राप्त हुआ, ठीक है, प्रतिष्ठित फेलो पुरस्कार प्राप्त हुआ है अभिनेता अनुपम खेर। देखिए, अनुभवी अभिनेता अनुपम खेर को इंडियन ग्लोबल द्वारा प्रतिष्ठित फेलो के रूप में सम्मानित किया गया है। एक प्रमुख अमेरिकी थिंक टैंक जो अनिवासी भारतीयों के मुद्दों पर काम करते हैं। देखिए दोस्तों, तीसरे इंडिया ग्लोबल शिखर सम्मेलन में अभिनेता को फेलोशिप दी गई थी और यह कार्यक्रम बोस्टन में प्रतिष्ठित MIT Stone School of Management में आयोजित किया गया था। ठीक है, तो हाल ही में किस अभिनेता को प्रतिष्ठित फेलो पुरस्कार प्राप्त हुआ है? तो इंडिया ग्लोबल द्वारा प्रतिष्ठित फेलो पुरस्कार के रूप में सम्मानित किया गया है अभिनेता अनुपम खेर को। अगला क्वेश्चन है, Notes of Dream the authorised biography of A R Rahman किसके द्वारा लॉन्च की गई है? तो Notes of Dream the authorised biography of A R Rahman ये लॉन्च किया गया है कृष्णा त्रिलोक। देखिए, ऑस्कर विजेता संगीतकार ए आर रहमान जिनकी जीवनी Notes of a Dream the authorised biography of A R Rahman Mumbai में लॉन्च किया गया था। इस पुस्तक में उनके जीवन के संघर्ष के बारे में बताया गया है और ये कृष्णा त्रिलोक लेखक हैं लिखित। और ये बता दें दोस्तों कि रैंडम हाउस के सहयोगी से जीवनी से मुंबई में लॉन्च की गई। ठीक है, कृष्णा त्रिलोक द्वारा लॉन्च किया गया ये Notes of the Dream authorised biography of A R Rahman, Krishna Trilok. अब देख लेते हैं दोस्तों लास्ट वीडियो का आंसर। मैंने क्वेश्चन पूछा था, अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ के नए अध्यक्ष रूप में किसे चुना गया है? गफूर राखीमोव को चुना गया था। सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था और काफ़ी डिटेल में इस क्वेश्चन के बारे में लिखा था। अब देख लेते हैं दोस्तों आज का क्वेश्चन क्या है। भारत की प्रेस काउंसिल द्वारा प्रतिष्ठित राजा राम मोहन राय पुरस्कार दो अठारह के लिए किसे चुना गया है? ऑप्शन दे रखे हैं। यदि आपने कल की वीडियो देखी हुई करेन्ट अफेयर्स की तो आपको आंसर पक्का पता होगा। यदि आप नहीं देखे हैं, जस्ट यहाँ पे अभी एंड स्क्रीन में आ जाएगी वीडियो, आप उस पर क्लिक करके ज़रूर देख लें। उसके अलावा दोस्तों मैंने कल वीडियो बनाई थी पर्या स्पोर्ट्स रिलेटेड टॉप फिफ्टी क्वेश्चंस जो बार बार पूछे जाते हैं एग्जाम में, तो जस्ट यहाँ पे आएगी, आप उस पर भी क्लिक करके ज़रूर देख लीजिए। स्पोर्ट्स रिलेटेड हर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, तो ये चीज़ें आपको ज़रूर याद रखनी है दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहती है, करेन्ट अफेयर्स हर एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है।